Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और टाइमलेस है। सो देखते हैं आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं और कैसा फील कर रहे हैं। Six of cups and queen of swords. So maybe आप उनसे बहुत प्यार करते हैं और उनसे बहुत प्यार करने के बावजूद आपने ये डिसाइड किया कि आप उनके साथ नहीं रहेंगे। वो भी आपको इस वक्त बहुत मिस कर रहे हैं। ये भी हो सकता है कि आपने उनको ब्लॉक किया हुआ है या उन्होंने आपको ब्लॉक किया हुआ है and it's a soulmate connection. So आप दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं इस वक्त। हमारे पास है टू ऑफ सोर्ड्स, ये आपके पर्सन की फीलिंग्स और थॉट्स हैं। एस ऑफ सोर्ड्स। सो ये इंसान इस वक्त कंफ्यूज्ड हैं कि मैं कम्युनिकेट करूं ना करूं, बात करूं ना करूं, इसीलिए उनको बहुत ज़्यादा देर लग रही है आपसे कनेक्ट और कॉन्टैक्ट मिक्स हो गए। सो, आपसे बात करने में उन्हें इसलिए बहुत ज़्यादा देर लग रही है, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा हेजिटेंट है, अभी तक अपनी फीलिंग्स नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं बिकॉज वो कंफ्यूज्ड हैं कि मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, because you were the one जिन्होंने मूव ऑन किया। सो स्पेसिफिकली मुझे सिचुएशन ये लग रही है कि मूव ऑन करने वाले आप थे, उनसे किनारा करने वाले आप थे, ब्रेकअप करने वाले आप थे। ज़रूरी नहीं कि आपने ब्रेकअप किया हो, आप बस साइलेंट मोड पर चले गए या बहुत पोलाइट वे में आपने उनसे बोल दिया कि बस अब हम दोनों नहीं चल पाएंगे। And then king of swords, ये है बहुत ही authentic card, page of swords. ये इंसान आपको स्टॉक कर रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं आपको सोशल मीडिया पर, आपके ऊपर नज़र है उनकी। सो ये इंसान बेसिकली आपके साथ ऑथेंटिक होना चाहते हैं, क्लैरिटी देना चाहते हैं आपको with this king of swords. So यहाँ पर लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस है, स्कॉर्पियो, पाइसिस, कैंसर बहुत स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर, टॉरस, वर्गो ये भी ऐड कर लें। सो, आपने ज़्यादा एनर्जी पे फोकस करना है, उनकी फीलिंग्स और थॉट्स क्या हैं। मुझे आ, लग रहा है कि ये इंसान बहुत ज़्यादा, आप कह लो कि ये ट्रांसफॉर्मेशन की भी एनर्जी है, ये इंसान परेशान भी हैं और इसलिए हैं कि कहीं आपने मूव ऑन तो नहीं कर लिया। सो स्पेसिफिकली आज जिन कलेक्टिव की एनर्जी में हम ट्यून इन हैं, आई फील कि जो मेरे व्यूअर हैं ब्रेकअप उन्होंने किया, ठीक है, उस हिसाब से आप लोगों ने देखनी है ये रीडिंग।
और आई फील कि ये इंसान इसीलिए इनके मन में बहुत ज़्यादा सवालात हैं कि मैं कम्युनिकेट करूं ना करूं, क्या करूं। एक गिल्ट भी है, कुछ है कि जैसे वो ये सोच रहे हैं कि वो आपसे कन्फेस करना चाहते हैं कुछ या आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं, बिकॉज़ आपने शायद जब ब्रेकअप किया या सेपरेशन हुई तो आपने उनसे गिला नहीं किया कोई। पहले आप बहुत गिले किया करते थे बिकॉज़ आप वर्क करना चाहते थे इस कनेक्शन पर, बट एक पॉइंट पर आकर आप थक गए बार बार उनको ये कह कर के मुझे सही से ट्रीट करो, मुझे टाइम दो, मुझे मेरे लिए प्लीज़ ये करो, मेरे साथ ठीक से मुझे ट्रीट करो। आप थक गए एक पॉइंट पर और फिर आपने उनसे सेपरेशन ले ली, आपने कोई भी गिला नहीं किया। तो इसलिए आपके पर्सन के दिल में बहुत सा गिल्ट है कि उसने मुझसे कोई गिला नहीं किया, मे बी मेरी वो बात बुरी उसको लगी, मेरी मे बी मेरी वो हरकत उसके दिल पे लग गई, मे बी कुछ ऐसा मैंने किया, मे बी मैंने जो वो उसको कहा था ना वो उसको बुरा लग गया। तो इस तरह की थॉट्स उनके जहन में चल रही हैं और इसीलिए वो आपको कोई क्लैरिटी देना चाहते हैं और ये इंसान कुछ क्लियर करना चाहते हैं क्योंकि उनके दिल पर बोझ है और वो ये सोच रहे हैं कि मुझे उस इंसान को कुछ ना कुछ मुझे कहना है, मैंने अपने दिल का बोझ हल्का करना है और उनसे नहीं बर्दाश्त हो रहा आपका दूर होना और आपका चेंज होना, बिकॉज़ आपने हमेशा उनको प्यार दिया, मतलब आपने बहुत ज़्यादा उन्हें प्यार दिया, मतलब with this queen of cups, आपको पता है क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी, बट चूंकि अब आपकी क्वीन ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जी है और वो बहुत हैरान हो रहे हैं और परेशान हो रहे हैं कि ऐसा नहीं हो सकता है। बेसिकली वो नहीं आपको जाने देना चाहते हैं, वो आपको जाने नहीं देंगे। बाकी it's totally up to you, अगर आपने बिल्कुल अपना माइंड बना लिया उनके साथ, अगर आपने नहीं रहना है। मे बी आपने ये सोचा है कि अगर वो आ जाएंगे चेंज होकर तो वेल एंड गुड, अगर वो नहीं आएंगे तो ना आएँ, आप अब नहीं भागेंगे उनके पीछे। तो ये बड़ा अच्छा माइंडसेट है अगर आपने ये सोच लिया है, और मुझे लगता है कि इसीलिए ये इंसान आपकी तरफ अब आना चाहते हैं और आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.